भारत रोशलिया के बीच के लेगे T20 वाल्ड काप डोजार चोबिस के 51 मुकाबले में विकेट कीपर रिश्य पंत पर भड़के हारदिक पांडिया दरसल इस मुकाबले में रिश्य पंत ने किया कुछ ऐसा जिस पर कप्तान रोश शर्मा ने भी जताई नाराजगी यह मामला है और शलिया की बल्ले बाजी के आखरी ओवर का 20 ने ओवर का जहां आखरी ओवर करा रहे हारदिक पांडिया के ओवर की चोठी गिन यह स्लोवर बाउंसर गिन जहां मीचल श्टार्क ने इस गेन पर पुल शोट मारना चाहा लेकिन वह पूरी तरह से बीट हो गए और गेन सीदे गई रिशप पंत के हाथों में अब रिशप पंत हमारे चालाग तो है ही रिशप पंत ने जैसे ही मीचल श्टार को अपने क्रीज से बाहर देखा तो उन्होंने विकेट की और थ्रो मारा लेकिन रिशप पंत का यह थ्रो इतना तेज सा कि यह विकेट पर तो नहीं लगा लेकिन हारदिक पांडिया जो किया गेन रोक रहे थे उनकी हाथ पर जाकर गेन काफी तेजी से लगी और जैसे हारदिक ने इस गेन को पकड़ा तो वे अपने हाथों में काफी दर्द महसूस करते नजर आए इसी दुरान हार्दिक पांडिया काफी गुसे में देखे गए हार्दिक ने रिश्यपंद की और इशारा करते गुसे में काफी गुसे में कहा कि आप थ्रो आराम से भी मार सकते हैं रिशपंद का थो जितनी तेजी से हारदिख बाड़िया के लगा उतनी तेजी से हारदिख बाड़िया चिल लाए भी और रोईश शरमा जो कीया सब देख रहे थे रोईश शरमा भी रिशपंद से बहुत ही नाराज दिखाई दिये